पाठ ग्यारह, ढोंगी सियार। किसी जंगल में एक नदी के पास चूहों की बस्ती थी। सब चूहे वहाँ मिलजुल कर रहते थे। एक दिन सारे चूहे भोजन की तलाश में घूम रहे थे, तभी एक सियार ने उन्हें देखा। वह उन्हें दिखाने के लिए एक पैर पर खड़ा होकर सूर्य की पूजा करने लगा। उसे ऐसा करते देख चूहों ने सोचा कि ऐसा धर्मात्मा सियार तो उन्होंने पहली बार देखा है। वे रात दिन उसकी सेवा करने लगे। कोई उसकी गुफा साफ़ करता, कोई उसके लिए खाना लाता, कोई पैर दबाता। शाम के समय जब चूहे लौटने लगते तो सियार सबसे पीछे वाला चूहे को पकड़कर खा जाता। धीरे धीरे चूहों की संख्या कम होने लगी। उनके मुखिया को सियार पर ही शक हुआ। अगले दिन मुखिया सबसे पीछे चलने लगा। जैसे ही सियार ने उसे पकड़ना चाहा, वह तेज़ी से एक ओर भाग गया। मुखिया चूहे ने ढोंगी सियार से केवल चूहों को ही नहीं, बल्कि जंगल के बाकी पशुओं को भी सावधान कर दिया। सबने मिलकर उस सियार को जंगल से निकाल दिया।